देखिए जब ये कॉईल एंटर करेगी इसमें जब यहां से एंटर करना शुरू करेगी तो इसका एरिया चेंज होगा इसमें फ्लक्स बदलेगा और जब ये फूरी कॉईल इसका अंदर होगी यहां तक कुछ पाट इसका पीछे भी रहा होगा इस टाम तक flux change होगा, means इस point से लेके इस point तक, तो इतने में इसको time लगेगा A by V फिर यह आपस निकलना शुरू करेगी जब यह निकलना शुरू करेगी तो इधर से निकलेगी और इधर से इसके अंदर आएगी तो कोई change नहीं आएगा flux में और उसके बाद जब यह निकलना शुरू करेगी तो इसके बाद जब यह निकलना शुरू करेगी तो अगें flux will change so again for a same time flux will change so total time is 2A by V this is the answer